हेलो, जय हिंद। कैसे हैं आप सब लोग? इस सेशन में हम सॉल्व करेंगे मैथ्स का प्रैक्टिस सेट 21। इसका पहला क्वेश्चन है, what is the average of, ये आपको नंबर गिवन है, इनका आपको एवरेज निकालना है, ठीक है। तो आपको मैंने एक फॉर्मूला बताया था, एवरेज इज इक्वल टू होता है sum of data, sum of data upon number of data, number of data, ठीक है। तो कितने डेटा हैं यहाँ पे? एक, दो, तीन, चार और पाँच। तो सम ऑफ डेटा में तो आएगा one thirty five plus one ninety plus one forty five plus one forty plus one thirty five. और नंबर ऑफ डेटा में आएगा कितने हैं? एक, दो, तीन, चार और पाँच। नंबर ऑफ डेटा में आएगा फाइव। अब इन सबको ऐड करिए, पाँच और पाँच दस और पाँच पंद्रह, पंद्रह को पाँच हासिल एक, तीन और एक चार, तेरह, चार सत्रह, सत्रह और चार इक्कीस और तीन चौबीस को चार, दो, एक, दो, तीन, चार, पाँच और दो सात। अपॉन में आपका आएगा फाइव, फाइव से ये कटेगा, फाइव वन जा फाइव, फाइव फोर जा ट्वेंटी और फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। इसका जो एवरेज आएगा वो कितना आएगा? One forty nine. अगला क्वेश्चन है, the length of a room is seven metre and width is four metre, then find the cost of plastering its floor at the rate of twenty one point five per square metre. आपको एक रेक्टेंग-, रेक्टेंगुलर रूम दे रखा है, ठीक है, और उसके फर्श पे आपको क्या करना है? प्लास्टर चढ़ाना है। इसकी लेंथ आपको दे रखी है सेवन मीटर, इसकी ब्रेथ आपको दे रखी है फोर मीटर। तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या होगा? एरिया, एरिया ऑफ रूम या rectangular room is equal to क्या होगा? एल इंटू बी, यानी एल कितना है सेवन और बी कितना है फोर, इसका मतलब ट्वेंटी एट मीटर स्क्वायर, ठीक है। इसके बाद इसने दिया है find the cost of plastering floor at the rate of twenty one point five zero per square metre. यहाँ पे आपको गिवन है एक स्क्वायर मीटर, या इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं वन मीटर स्क्वायर की जो कॉस्ट है, वन स्क्वायर मीटर की कॉस्ट कितनी है? Twenty one point five rupees, ठीक है, फाइव जीरो रुपीज़। हमारे पास टोटल कितना मीटर स्क्वायर है? Twenty eight metre square is equal to होगा twenty one point five into twenty eight. अब इसको अगर मैं गुणा करता हूँ, अट्ठाईस जीरो को जीरो, अट्ठाईस पंजे एक सौ चालीस को जीरो, अट्ठाईस एकम अट्ठाईस और चौदह बयालीस को दो, अट्ठाईस दूना छप्पन, छप्पन और चार साठ, और यहाँ पे पॉइंट कितने डिजिट से पहले, एक और एक दो, तो यहाँ पे भी एक और एक दो डिजिट से पहले क्या आएगा, पॉइंट आएगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका रुपीज़ छः सौ दो। अगला क्वेश्चन है, the current price of a TV is eighteen thousand and the value decreases at five percent per year, then after three years what will be the cost of the TV. Current जो प्राइस है, करंट प्राइस कितनी है, एटीन थाउजेंड है, रेट कितनी है फाइव परसेंट, टाइम कितना है थ्री ईयर्स, ठीक है। तो जब भी डेप्रिसिएशन होता है या डिक्रीज होता है उसके लिए फॉर्मूला होता है current price is equal to after three year, यहाँ पे जो है बाद का प्राइस आता है, सॉरी यहाँ पे आपका आता है अमाउंट, यानी जो बाद का जो प्राइस होगा तीन साल बाद जो प्राइस आएगा वो यहाँ पे आएगा, ठीक है। Is equal to होगा current price, current price into one minus, क्योंकि डेप्रिशिएट हो रहा है तो यहाँ पे माइनस आएगा, रेट है आपकी, यहाँ पे लिखिए रेट, अपॉन में आएगा हंड्रेड और ऊपर आएगा इसकी पावर एन यानी टाइम टी। तो अमाउंट हमें निकालना है तीन साल बाद का। यहाँ पे क्या है, सीपी करंट जो प्राइस है वो कितना है अट्ठारह हज़ार, यहाँ पे आएगा अट्ठारह हज़ार गुणा one plus sorry one minus R कितना है फाइव, अपॉन में आएगा हंड्रेड की पावर टाइम कितना है थ्री ईयर्स। तो पाँच से ये कटेगा एक बार, पाँच से ये कटेगा बीस बार, तो यहाँ पे आपके पास आएगा अट्ठारह हज़ार गुणा बीस एकम बीस ऋण एक उन्नीस, उन्नीस बट्टे बीस की पावर तीन है, तो ये तीन बार क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई हो जाएगा। अब यहाँ पे तीन जीरो से तीन जीरो तो यहाँ पे कट गए, ठीक है, दो से ये कटेगा दो नंबर अट्ठारह, अब यहाँ पे कोई भी नंबर नहीं कट रहा है, ठीक है। अब अगर आपको यहाँ से इसको जल्दी सॉल्व करना है तो मैंने आपको बताया था कि पंद्रह तक आपको क्यूब आने चाहिए और तीस तक आपको स्क्वायर आने चाहिए, ठीक है। तो उन्नीस का स्क्वायर कितना होता है थ्री सिक्स वन, आगे मैं सॉल्व करता हूँ नौ गुणा एक उन्नीस को छोड़िए यहाँ पे, और इन दोनों का स्क्वायर क्या होगा थ्री सिक्सटी वन। आगे इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा नौ एक, यहाँ पे नौ गुणा उन्नीस एकम उन्नीस, उन्नीस छक्का एक सौ चौदह और एक एक सौ पंद्रह, उन्नीस तिया सत्ताईस, उन्नीस तिया सत्ताईस और ग्यारह कितना होगा, उन्नीस तिया सॉरी उन्नीस तिया सत्तावन और ग्यारह कितना होगा अड़सठ। उसके बाद नौ से इसको अगर गुणा करेंगे तो ये आएगा नौ नमा इक्यासी, नौ पंजे पैंतालीस, पैंतालीस और आठ तिरपन, नौ अठा बहत्तर और पाँच सतहत्तर, नौ छक्का चौवन, चौवन और सात इकसठ, ठीक है। तो इतना आ गया और अपॉन में कितना है, दो दूना चार, अपॉन में आपका है फोर। तो इसको फोर से अगर हम डिवाइड करेंगे six one seven three one को, तो ये आएगा चार एकम चार, दो एक, चार पंजे बीस, यानी पंद्रह जिसमें ऑप्शन में होगा वही आपका क्या होगा, राइट आंसर होगा। आगे भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, यहाँ पे आएगा एक, फिर सात, फिर चार चौको सोलह, यहाँ बचेगा एक, उतर के आएगा तीन, फिर चार तिया बारह, तो प, एक पाँच चार, एक पाँच चार तीन, तो ये वाला ऑप्शन ही आपका क्या होगा, राइट होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है convert 90 kilometre per hour into metre per second. तो ये मैंने आपको पहले भी बताया है, अगर हम किलोमीटर पर हावर से मीटर पर सेकेंड की ओर जाते हैं तो इसको हम गुणा करते हैं पाँच बटे अट्ठारह से, तो हमें प्राप्त होता है मीटर पर सेकेंड। अगर हम मीटर पर सेकेंड से किलोमीटर पर आवर की ओर जाएंगे तो इसको हम गुणा करेंगे अट्ठारह बटे पाँच से और हमें क्या प्राप्त होगा, किलोमीटर पर आवर। लेकिन इस बार हमें कहाँ जाना है, मीटर पर सेकेंड में, तो हम किससे गुणा करेंगे, पाँच बटे अट्ठारह से। तो नब्बे को गुणा करेंगे पाँच बटे अट्ठारह से, अट्ठारह से कटेगा ये पाँच बार और पाँच गुणा पाँच यानी पच्चीस metre per second, option number B. ये क्वेश्चन काफ़ी आसान है, किसी स्टूडेंट ने मेरे को ये पूछा था, शायद उनका नाम रावण करके है, तो आप इसको एक बार ध्यान से देख लीजिएगा। यहाँ पे इसके लिए एक फॉर्मूला होता है M one into D one is equal to M two into D two, ठीक है। एम वन में हम लिखते हैं जो पहले हमें मैन गिवन है, और डी, डी वन में हम लिखते हैं जो पहले हमें दिन दे रखे हैं, ठीक है। और बाद वाले के लिए हम लिखते हैं एम टू के लिए, यहाँ पे दूसरी बार हमें जो आदमी दे रखे हैं उनके लिए लिखते हैं हम एम टू, और बाद में हमें क्या निकालना होता है, टाइम निकालना होता है, दिन निकालने होते हैं, ठीक है। तो एम वन कितना है, एम वन है फिफ्टीन, यहाँ पे मैं आपके लिए लिख लेता हूँ M one is equal to आपका है फिफ्टीन, डी वन आपका है ट्वेंटी और एम टू आपका है ट्वेंटी और डी टू आपको क्या करना है, फाइंड करना है। तो इस फॉर्मूले में मैं रखता हूँ एम वन है पंद्रह इंटू डी वन आपका है twenty is equal to M two है ट्वेंटी और डी टू हमें क्या करना है, फाइंड करना है। तो यहाँ से हम इस ट्वेंटी को यहाँ लेके जाएंगे तो पंद्रह गुणा बीस अपॉन में जाएगा ट्वेंटी is equal to होगा डी टू, ट्वेंटी से ट्वेंटी कट गया, कितना बच गया फिफ्टीन, तो डी टू की वैल्यू कितनी आ गई, fifteen days, option number A. अगला क्वेश्चन है ये क्वेश्चन दोबारा रिपीट हो गया है, चलिए अगला देखते हैं। The formula for the sum of first n natural numbers is, पहले एन नेचुरल नंबर्स के लिए जो है अगर उनको हम ऐड करते हैं तो उनके लिए फॉर्मूला क्या होता है, उनका फॉर्मूला होता है ऑप्शन नंबर बी। जैसे आपके पास नेचुरल नंबर है one two three four five ऐसे करके एन तक है, ठीक है। तो इसके लिए अगर हम इन सब में ऐड करना है one plus two plus three plus four ऐसे करके एन तक हमें ऐड करना है, तो इसके लिए फॉर्मूला है N N plus one upon में टू, ये होता है एस एन सम, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, चलिए इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। इन दोनों का एलसीएम आएगा फोर और यहाँ पे आएगा ऊपर वन और यहाँ पे भी वन, प्लस में वन, इन दोनों का एलसीएम आएगा टू और यहाँ पे ऊपर वन प्लस वन, क्योंकि एलसीएम यहाँ पे क्या है, इनका जो डिनोमिनेटर है वो सेम है, इसलिए यहाँ पे कोई भी हम चेंजेस नहीं कर सकते, इनको एज it is हम लिख लेते हैं, ठीक है। प्लस में आएगा टू, यहाँ से ये हो जाएगा two by four plus one plus यहाँ पे होगा two by two plus two, इसके बाद टू से टू कटेगा वन बार, तो यहाँ से टू वन जा टू और टू टू जा फोर, यहाँ बचेगा वन बाई टू प्लस यहाँ होगा वन प्लस वन और प्लस टू, एक और एक दो और दो चार, तो ये आपके पास आ गया। इसके बाद अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो इसके अपोन में होता है वन, इनका एलसीएम आएगा टू, टू से अगर टू को डिवाइड करेंगे तो यहाँ एक से गुणा एक एकम एक, प्लस का साइन है बीच में, फिर एक से दो को अगर डिवाइड करेंगे तो दो आएगा, तो दो से यहाँ पे गुणा करेंगे चार दूना आठ, तो ये आ जाएगा आपका नौ बटे दो, option number A. What will be the amount of nine thousand from a profit of eight percent. ये पूछ रहा है कि नौ हज़ार रुपये पर आठ प्रतिशत लाभ के बाद कितना अमाउंट होगा, ठीक है, कितना अमाउंट बनेगा। तो इसको मान लीजिए सी पी, सी पी कितना है नौ हज़ार, ठीक है, और प्रॉफिट कितना है एट परसेंट, और इसने हमें क्या पूछा है, एस पी हमें पूछा है। तो एस पी बराबर होता है C P into hundred plus profit upon hundred. C P कितना है nine thousand into hundred plus profit कितना है आठ, अपॉन में आएगा हंड्रेड, दो जीरो से दो जीरो यहाँ पे कट गए, तो यहाँ पे आएगा आपका नाइन्टी इंटू सौ प्लस आठ कितना होगा एक सौ आठ। अब इसको अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ज़ीरो को ज़ीरो, आठ नौ आठ बहत्तर को दो और नौ ज़ीरो को ज़ीरो प्लस सात सात और नौ एकम नौ, तो नौ हज़ार सात सौ बीस इसका क्या आ जाएगा, एस पी आ जाएगा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है what is the radius, what is radius if the circumference of a circle is 88 centimetre. तो रेडियस मान लीजिए क्या है, आर है सर्कल की, और इसका सरकमफ्रेंस क्या है, circumference of circle is equal to है 88 सेंटीमीटर। और सरकमफेरेंस ऑफ सर्कल होता क्या है, 2 पाई आर. सर्कल का सरकमफेरेंस होता है 2 पाई आर और इसकी वैल्यू हमें गिवन है 88। यहाँ से देखिए 2 पाई की वैल्यू क्या होती है, बाईस बटे सात गुणा आर बराबर है 88, आर बराबर होगा 88। ये जो मल्टीप्लाई में है ये जाएँगे डिवाइड में, और जो डिवाइड में है वो जाएगा मल्टीप्लाई में, ठीक। 7 जाएगा ऊपर, ये दोनों जाएँगे नीचे, 22 से कटेगा ये 4 बार, 2 से कटेगा ये 2 बार, तो आर की वैल्यू कितनी आ गई, सात गुणा दो यानी 14 सेंटीमीटर, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, अब ये जो वैल्यूज़ हैं ये आपको याद करनी पड़ेंगी, ठीक है। What is the, what is the value of tan thirty, तो इसकी वैल्यू होती है वन बाई रूट थ्री। अगला क्वेश्चन है ए is equal to है फाइव, बी is equal to है सिक्स, तो इसकी वैल्यू आपको निकालनी है। तो यहाँ पे रखिए ए प्लस बी का whole square into A minus B का whole square. A plus B यानी ए कितना है पाँच, प्लस बी कितना है छः, तो पाँच प्लस छः का स्क्वायर गुणा ए है पाँच माइनस बी है आपका छः का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा ग्यारह का स्क्वायर गुणा, यहाँ पे देखिए पाँच में से छः तो घटता नहीं है, लेकिन हम क्या करेंगे घटाएँगे, और यहाँ पे जो संख्या बड़ी होगी, ये छः क्या है माइनस का है, तो यहाँ पे आएगा माइनस वन का स्क्वायर। छः में से पाँच घटाएँगे, लेकिन छः क्या है बड़ा है और कैसा है माइनस का है, ठीक है। आगे इसको सॉल्व करेंगे तो ये होगा ग्यारह ग्यारह की एक सौ इक्कीस गुणा ऋण एक गुणा ऋण एक, ठीक है। स्क्वायर का मतलब इसको हम क्या करेंगे दो बार मल्टीप्लाई करेंगे। मैंने आपको बताया था माइनस इंटू माइनस क्या होता है प्लस, तो यहाँ पे हो जाएगा एक सौ इक्कीस गुणा प्लस एक एकम एक यानी एक सौ इक्कीस, तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है if A bought an item for 200 and sold it for 198, what is the loss percent. CP आपका है 200 का, 200 रुपीज़, एसपी आपका है 198 रुपीज़, लॉस परसेंट आपको फाइंड करना है, ठीक है। तो लॉस बराबर क्या होगा, लॉस बराबर होगा सीपी माइनस एसपी यानी 200 माइनस एक सौ अट्ठानबे बराबर दो रुपये। तो लॉस कितना गया दो रुपये का। तो लॉस परसेंट का फॉर्मूला मैंने आपको बताया था क्या होता है, लॉस अपॉन में होता है सीपी इंटू होता है 100।
लॉस कितना है दो का, सीपी कितना है टू हंड्रेड, सीपी कितना है टू हंड्रेड, इंटू कर देंगे हंड्रेड से, टू जीरो से टू जीरो यहाँ पे कट गए, दो से कट गया दो एक बार, तो लॉस कितना आ गया एक परसेंट का, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, the ratio of two numbers is three x three ratio four, when five is added to both the new ratio becomes four is to five, what are numbers. आपको टू नंबर्स गिवन है और इनका रेशियो कितना है थ्री इज टू फोर, इसको हम लिख सकते हैं थ्री एक्स, इसको हम लिख सकते हैं फोर एक्स, ठीक है। उसके बाद क्या किया गया, इन दोनों में फाइव ऐड कर दिया गया, इसमें भी फाइव ऐड किया और इसमें भी फाइव ऐड किया, और उसके बाद रेशियो कितना हो गया इतना। तो इनको अगर मैं रेशियो में बनाना चाहूँ, अगर हमें नंबर दे रखे हों ए इज टू बी, तो इनको हम लिख सकते हैं ए बाई बी। तो ये होगा थ्री एक्स प्लस फाइव, इसको हम लिखेंगे three x plus five, upon में आएगा फोर एक्स प्लस फाइव। पाँच ऐड करने के बाद इनका रेशियो क्या हो जाता है फोर बाई फाइव, ठीक है। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, इनको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, पाँच का गुणा करेंगे यहाँ पे, पाँच गुणा तीन एक्स धन पाँच बराबर होगा चार, चार का गुणा इसके साथ, चार गुणा चार एक्स धन पाँच, यहाँ पे हो जाएगा पाँच गुणा तीन यानी पंद्रह एक्स धन पाँच से इसको भी गुणा करेंगे, पाँच गुणा पाँच यानी पच्चीस बराबर चार से इसको गुणा करेंगे, चार चौको सोलह एक्स प्लस चार से पाँच को गुणा करेंगे तो चार पाँच बीस। अब ये पंद्रह एक्स छोटा है तो इसको लेके जाते हैं यहाँ पे और इसको लेके आते हैं यहाँ पे, तो पच्चीस यहाँ पे पहले से है, बीस को यहाँ पे लेके आएंगे तो बीस होगा माइनस का, यहाँ पे प्लस का था वहाँ जाएगा तो माइनस का, इज इक्वल टू सोलह एक्स माइनस पंद्रह एक्स। अब यहाँ, यहाँ सोलह में से पंद्रह गया कितना बचा एक एक्स, और यहाँ पे पच्चीस में से बीस गया पाँच, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई पाँच, ठीक है। तो इसने पूछा है नंबर्स क्या होंगे, तो ये नंबर्स क्या थे, ये था थ्री एक्स और ये था आपका फोर एक्स। तो एक्स की वैल्यू कितनी है फाइव, तो तीन गुणा पाँच यानी पंद्रह, और चार एक्स बराबर क्या होगा चार गुणा पाँच यानी बीस। तो एक नंबर होगा आपका, दूसरा नंबर आपका होगा बीस, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है the ratio between two numbers is one is to three, if their sum is two forty then what is difference of those numbers. Two numbers का रेशियो आपको दे रखा है वन इज टू थ्री और इनका रेशियो का सम कितना होगा फोर, और इनका जो एक्चुअल सम कितना दे रखा है, इनका जो एक्चुअल सम है वो है टू फोर्टी। इसका मतलब है रेशियो, रेशियो का जो सम है और ये जो सम है ये क्या होगा इक्वल होगा। फोर की वैल्यू कितनी है फोर्टी, फोर की वैल्यू है टू फोर्टी, वन की वैल्यू कितनी होगी, वन की वैल्यू होगी दो सौ चालीस बटे चार यानी चार छक्का चौबीस साठ, एक की वैल्यू होगी साठ। अब इसने क्या पूछा है डिफरेंस ऑफ दोज नंबर्स, इन दोनों का डिफरेंस कितना है टू का, तीन में से एक गया दो, तो डिफरेंस पूछा है तो डिफरेंस क्या है दो।
तो दो की वैल्यू क्या होगी, दो गुणा साठ यानी एक सौ बीस। तो इनका डिफरेंस क्या होगा, एक सौ बीस का। अगला है the sum of two numbers is twice their difference. मान लीजिए दो नंबर क्या हैं, एक्स और वाई हैं। Sum of two numbers mean x plus y is equal to होगा ट्वाइस देयर डिफरेंस, उनके डिफरेंस के ट्वाइस के, ठीक है, एक्स माइनस वाई, ये दोनों क्या होंगे, बराबर होंगे। ये अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन है, ठीक है। इसने खुद ही बोला है कि the sum of two numbers is twice their difference, उनका जो सम होगा उनके डिफरेंस का ट्वाइस होगा, ठीक है। आगे इसको सॉल्व करते हैं तो ये होगा एक्स प्लस वाई बराबर दो से एक्स को गुणा करेंगे तो दो एक्स माइनस यहाँ पे होगा दो वाई। अब देखिए ये माइनस का वाई है, यहाँ जाएगा तो प्लस का, तो यहाँ पे y plus two y, y पहले से था, इसको मैं यहाँ लेके गया तो ये प्लस का होगा, इस एक्स को मैं यहाँ लेके जाता हूँ तो ये होगा टू एक्स माइनस एक्स, ये प्लस का था यहाँ जाएगा माइनस का, तो ये हो जाएगा थ्री वाई बराबर दो एक्स में से एक्स गया एक्स। अब यहाँ से जो है इस वाई को मैं लेके जाता हूँ वहाँ पे, तो तीन बराबर होगा एक्स अपॉन वाई, ठीक है, तीन बराबर कितना होगा एक्स अपॉन वाई, और किसी भी नंबर के अपॉन में हमेशा क्या होता है वन, तो यहाँ पे एक्स की वैल्यू कितनी हो गई तीन, वाई की वैल्यू कितनी हो गई एक। इसने बोला है what will be the other number if one number is ten, यहाँ मैं मान लेता हूँ एक की वैल्यू क्या है दस, तो दूसरे की वैल्यू क्या होगी, इसकी वैल्यू क्या होगी तीन गुणा दस यानी तीस, ऑप्शन नंबर सी। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए साइनिंग आउट।